लेकिन कुछ जो अखंड अकेले हैं वो दोस्तों क्या कहते हैं वर्दी के बारे में।
ऐसे ही आपको बता देता हूँ।
डेली कभी hug day, promise day, rose day, जाने प्लेटफॉर्म पे मैं गारंटी लेता हूं दोस्तों आपकी जॉब लगवा के जाऊंगा।
पब्लिक क्या क्या चल
हेलो नमस्कार साथियों, जय हिंद। मैं हूं माही और स्वागत करता हूं दोस्तों फिर से जीत के जश्न में, महफिल जश्न में। साथियों आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों बड़े ही जिगर वाले हो रहे तुम तो, कसम से साथियों। मैंने यूं ही पिछले वीडियो में दो लाइनें गुनगुना दी थी साथियों, आपने ऐसे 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 फूल फेंक के मारे कि वाह, अरे दोस्तों गजब। साथियों एक चीज पहले बता दूं आपको कि ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज का आपके लिए, सबके लिए। It is important for everybody. Everybody में कौन कौन? 625 वाले, Waiting_List वाले, Joining वाले, सारे लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से इसको देखना है। इससे शुरू करने से पहले एक चीज आपको बता देता हूं दोस्तों कि जिंदगी में सच में ही सफलता हासिल करनी है तो एक चीज का ध्यान दे लो कि हमारे साथ क्या हो रहा है, इस, इस पे महज ज्यादा हमको बातचीत करनी नहीं है, हमको इस पर सोचना है कि इस वक्त हम कर क्या रहे हैं। ठीक है दोस्तों, यही मूल मंत्र है साथियों। एक चीज और आपको बता दूं, ये, ये जो पिछले वीडियो में मैंने बताया था ना, एक लड़का क्या सोच रहा था वर्दी के बारे में, साथियों मेरे को दूसरा लड़का मिल गया। <laughs> आज मेरे को दूसरा लड़का मिल गया, वो दूसरे, दूसरी चीज सोच रहा है वर्दी के बारे में। मैंने कहा क्या सोच रहा है? वो कह रहा सर अ, कोई तो वैलेंटाइन डे का वीक चल रहा है, कोई तो अपनी नायिकाओं के लिए, प्रेमिकाओं के लिए बहुत बहुत गाने गा रहा है और उनको भेंट दे रहा है साथियों। लेकिन कुछ जो अखंड अकेले हैं वो दोस्तों क्या कहते हैं वर्दी के बारे में, आपको बता देता हूं दो शब्दों में साथियों, कि जिसे देख मेरा दिल धड़का, मेरी जान तड़पती है, ये ऐसी वैसी चीज नहीं, भारत माता की खाकी वर्दी है। वाह मेरे दोस्त वाह, मैंने ताली बजा दी साथियों उसके लिए। मैंने कहा गजब की सोच है भाई तेरी। दोस्तों बात करते हैं Delhi Police पे। साथियों जाने दो, छोड़ो इन बातों को, वैसे ही डेली कभी hug day, promise day, rose day, जाने क्या क्या चल रहा है। हम आते हैं इस पर जो हमारी वर्दी है, जो जुनून है। सबसे पहला क्वेश्चन साथियों, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया ग्रुप में, और वो क्या है, मेरी पुलिस वेरिफिकेशन नहीं आई। सारे लोग, वैसे तो लड़कियों की वेरिफिकेशन पहले हो रही है, बहुत ध्यान से सुनेंगे, लड़कियों की वेरिफिकेशन पहले हो रही है लड़कों से साथियों, और उसके बावजूद कुछ लड़कियों की वेरिफिकेशन अभी नहीं हुई है। लेकिन वो कह रही सर मेरी वेरिफिकेशन नहीं हो रही। अरे इन लड़कों का सोचो, इनमें से किसी की ही नहीं हो रही। लेकिन साथियों आपको एक चीज बता दूं दोस्तों, अगर आप मुझ पर यकीन करते हो, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में लिखा, मेरा दिल बहुत खुश हुआ उससे कि सर आप पर हमको यकीन है। यकीन पर ही तो दुनिया चल रही है, जहान जिंदा है साथियों, उम्मीद पर।
आपको एक चीज बता दूं, मैं गारंटी लेता हूं, यहां सोशली बोल रहा हूं साथियों, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे मैं गारंटी लेता हूं दोस्तों, आपकी जॉब लगवा के जाऊंगा, ठीक है। अब खुश हो दोस्तों, हर किसी की वेरिफिकेशन आएगी, मेरे पे 100% लिख के ले लो, बिल्कुल घबराना नहीं है। लेट अवेयर हो सकती है, चुनाव का माहौल है साथियों, आप जानते हो उत्तर प्रदेश में चुनाव है, आज वोटिंग भी है 10 तारीख को, ठीक है, इस वजह से थोड़ा मोड़ा लेट हो रहा है। हरियाणा में भी लेट हो रहा है साथियों, सहारनपुर वगैरह के इलाके में नहीं पहुंचा है अभी, उत्तराखंड में भी चुनाव है, ठीक है। अब जहां पे चुनाव नहीं है, जरूरी नहीं है सर वहां पे क्यों नहीं आ रही। साथियों ये सेंटर गवर्नमेंट की जॉब है, सेंटर गवर्नमेंट कौन सी है? मोदी जी की। राज्यों में चुनाव किसके हो रहे हैं? योगी जी और
हमेशा मोदी प्रधानमंत्री नहीं रहेगा, मोदी पहाड़ों में चले जाएंगे, जब कौन आएगा?
यार भंगार की शक्ल के तेरे बाप को भूल गया क्या?
वे लोग अगर अपराध करेंगे ठोक दिए जाएंगे।
हैदराबाद वाला कांड सुने थे? लड़की का बलात्कार हुआ था, ठोक दिए 24 घंटे के अंदर पुलिस वाले। तुम हैदराबाद चले जाओ, मुंबई चले जाओ, बैंगलोर चले जाओ, दो दो तीन दिन बजे रात तक लड़कियां टहलती हैं, टच कर ले कोई। नेचर क्या है ना, नेचुरल सिलेक्शन इसी को बोलते हैं। यूपी को चलाना सबके बस की बात नहीं है। 25 करोड़ पब्लिक है, जहां लिख दोगे यहां थूकना मना है वहीं थूकेंगे। इस प्रदेश को मनमोहन सिंह चला सकते हैं? कभी ना चला पाएंगे। इस प्रदेश को सिर्फ और सिर्फ आदित्यनाथ चला सकते हैं।
इसलिए थोड़ा सा बिजी है शेड्यूल, लेकिन आपकी Joining निश्चित है साथियों, ऐसे करके रहा करो, Joining निश्चित है, आपकी आ रही है, वेरिफिकेशन कुछ दिन में आ जाएगी, बिल्कुल परेशान नहीं होना, ठीक है। पहला क्वेश्चन मैंने आपका क्लियर कर दिया है, कोई दिक्कत हो तो नीचे खुला है बॉक्स, ठीक है दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन आते हैं, पहले लड़कियों की Joining होगी। मेरे टेलीग्राम ग्रुप में साथियों ऐसे क्वेश्चन आए कि सर पहले लड़कियों की Joining करवा रहे हैं, अरे हो भी जाए तो क्या फर्क पड़ता है। लेकिन दोस्तों आपको एक बात बताऊं, ऑफिशियल बात बताता हूं, ऐसा होता नहीं है, सबकी वेरिफिकेशन हो जाए। क्या कभी ऐसा हुआ था क्या कि फिजिकल लड़कों का पहले हो गया और उनके फटाफट फटाफट डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गए, लड़कियों के फिजिकल चल रहे थे, हुआ क्या? नहीं। तो ऐसा ही मैं कह रहा हूं ना, ऐसा नहीं होता है साथियों, सबकी वेरिफिकेशन हो जाएगी, आफ्टर that he Joining letter आएगा, ठीक है, उसके बारे में जानकारी आएगी। दूसरा क्वेश्चन समाप्त हो गया, फिर भी कोई दिक्कत है तो नीचे बॉक्स खुला है। तीसरा क्वेश्चन लेते हैं साथियों, ये क्वेश्चन भी मैंने आपका क्लियर कर दिया है कि ऐसी कोई बात नहीं है। Joining मार्च में अप्रैल में, the most asked question of the day, सबसे ज्यादा पूछे वा-, पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये कि मार्च में अप्रैल में धक धक हो रही है दोस्तों सबके। अरे साथियों, अरे साथियों, मुझे तड़पाना अच्छा नहीं लगता है, मैं नहीं तड़पा सकता हूं। 80 एट्टी, एट्टी बहुत बड़ा नंबर होता है दोस्तों, ट्वेंटी, ठीक है। अरे ठीक है क्या, एट्टी परसेंट आपकी Joining मार्च में होगी साथियों। एक बात ध्यान रख लेना, जरूरी नहीं है एक ही तारीख से हो जाए। आपको एक और इंफॉर्मेशन बता दा, बता देता हूं, ये इसमें से कुछ लोग जानते होंगे, जैसे मेरी बात होती है साथियों, यहां पर लगभग आपको अगर 20 को नोटिफिकेशन नहीं आता है क्योंकि चुनाव की वजह से लेट हो सकता है, तो 26 तक आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब एक तारीख से अगर Joining नहीं होती साथियों, एक तारीख को तो महाकाल डे है, महाशिवरात्रि, तो अगर Joining नहीं होती है एक तारीख को, तो आपकी Joining के 80% चांस मार्च में ही है। अरे मार्च तो इतना बड़ा होता है ना, छोटा थोड़ी है, 30 दिन का 31 दिन का मार्च है, ठीक है। तो साथियों इसलिए मार्च में आपकी Joining 20% चांस है, जब बिल्कुल ही ये हो कि हाँ हाँ ढीले ढीले फाइल चल रही है, तब अप्रैल में, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को क्लियर हो गया। चलो दोस्तों, मैं एक बार ऐसे करके ऐसे मैं सोचता हूं, एक बार ऐसे करके मैं जाऊंगा वहां पे ऐसे, यहां पे आशा, रजनी, मिट्टू और इधर वो चौधराइन, ये सारे लोग रह रहे होंगे साथियों, इस तरफ रह रहे होंगे पवन, विष्णु, प्रबल और ये सारे लड़के इस तरफ रह रहे होंगे। मैं काम से गया हूं, मुझसे कह रहे हैं सर अब नहीं, अब तो फंस गए, अब तो चाय पी के जाएंगे। मैं कहूं भाई काम से आया हूं, नहीं नहीं चाय पी के जाएंगे। साथियों ऐसी मेरी बॉन्डिंग है आप लोगों के साथ कि मैं बिना चाय पिए वहां क्वार्टरों में से लौटूंगा ही नहीं। क्वेश्चन पर चलते हैं नेक्स्ट पर, और वो है 625 का मेडिकल और Joining. बहुत ही उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। कैसे, मैं माफी चाहता हूं, पिछले वीडियो में इसके बारे में बताना भूल गया था, पता नहीं कौन से ट्रैक पे चले गए थे हम। इसमें ध्यान से सुन लो, 625 की मेडिकल और Joining साथियों आपका नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आ जाएगा, स्क्रूटनी बहुत स्पीड में चल रही है, आपका नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आएगा। एक चीज आपको बता दूं, चूंकि मैं सच्चाई बोलता हूं साथियों, झिलाने वाला काम नहीं है, आपकी Joining शायद इन लोगों के साथ न होगी, थोड़ी मोड़ी ही लेट होगी, ऐसा नहीं है कि बहुत लेट हो जाए, लेकिन बहुत जल्दी आपके मेडिकल जरूर हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब बता देता हूं वो दो लिस्ट की जो मैंने बताया नहीं था उस टाइम पर साथियों। सबसे पहले वीडियो में भी मैंने वो कंसीडर नहीं करी, फिर अगला वीडियो आया उसमें भी मैंने वो कंसीडर नहीं करी दोस्तों। अरे साथियों इसलिए कंसीडर नहीं करी, आप जानते हैं जब तक ऑथेंटिक ठप्पा ना लग जाए उनका कोई मतलब नहीं है कंसीडर करने का। दोस्तों वो लिस्ट भले ही हो लेकिन वो अपडेट होंगी, वो लिस्ट अपडेट होंगी, तो जो अपडेटेड लिस्ट होगी लेटेस्ट, वो मैं आपके सामने लाऊंगा साथियों, जिसमें लिखा होगा 600 में से 599 बच्चों का फटाफट से मेडिकल कराओ। ठीक है साथियों, मुझ पर विश्वास रखना, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं, वैसे तो आज टेडी डे है, हैप्पी टेडी डे, <laughs> हो जाओ खुश, लेकिन प्रॉमिस डे कल है और मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं 625 वालों साथियों, आपकी नौकरी लगवा के जाएंगे। अरे दोस्तों विश्वास तो करो। चलो ठीक है, आप एक बात बताऊं, 625 में बहुत ही ईमानदार बच्चे हैं साथियों, कुछ जो बहुत तड़प रहे हैं। एक दो का मेरे को नाम याद है, मुकुल है, प्रिंस है, एक रीना है, बहुत से अच्छे अच्छे बच्चे हैं साथियों। अरे साथियों बिना आग के जल रहे हैं वो लोग, लेकिन कह रहे हैं हम जज्बात को कैसे रोकें जो, जो वर्दी के लिए हमारा प्यार है। दोस्तों तुमको वर्दी दिलवा के जाएंगे। जय हिंद साथियों। लास्ट क्वेश्चन, बहुत ही most important question of the day साथियों, Waiting list and reserve list. Waiting list and waiting list आपके लिए बहुत ही खुशखबरी आ रही है साथियों। मेरी बातों के अनुसार Waiting List आने के चांस इंक्रीज होते जा रहे हैं, इंक्रीज इंक्रीज, यानी बिल्कुल आएगी, बिल्कुल लग रहा है आएगी साथियों। Waiting List आएगी। हाँ ऐसा हो सकता है इतनी बड़ी नहीं आएगी साथियों, लेकिन आएगी। क्यों? क्योंकि अभी पूरा एक साल है साथियों वैकेंसी आने में, 2023 में आएंगी, इसलिए Waiting List आएगी, आपको मौका मिल सकता है, कमर कस के तैयार रहना। लेकिन एक चीज ध्यान रखनी है, जाते जाते एक चीज कह के जाऊंगा साथियों आपसे कि जिंदगी में आगे बढ़ना है तो इस पर ज्यादा नहीं सोचना कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हमको इस पर ज्यादा ध्यान देना है कि इस वक्त हम कर क्या रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, गॉड ब्लेस you.